All right, further more examples. Let's say, uh, in fourth example हमने वही काम करना है, मिस्टर ए को पहुंचाना है। कहाँ तक पहुंचाना है भाई? एक्स कवर करना है। मिस्टर ए कहाँ खड़े होंगे? मिस्टर ए यहाँ इस पॉइंट पर खड़े होंगे। मिस्टर ग्रीन से मिलने जाएंगे यहाँ पर, तो वही वाला इशू आएगा कि यहाँ पर भी रोड क्या हो जाएगी, इनकी ब्लॉक हो जाएगी। ये चीज मैं बार बार क्यों करवा रहा हूँ, देखें डायरेक्शन पे बड़ा फोकस करना है, क्योंकि डायरेक्शन पूरा हमारा गेम चेंज कर देगा vectors के ऊपर। अब जब मिस्टर ए इस डायरेक्शन में मूव करेंगे तो वो एम को कवर नहीं कर रहे, वो कवर करेंगे नेगेटिव एम को, क्योंकि पॉजिटिव एम तो नीचे आ रहा है। अगर मिस्टर ए इसके अगेंस्ट जाएंगे तो वो प्लस एम नहीं होगा, it will be a negative M. तो इसका आंसर आएगा माइनस एम। अब वो कहाँ खड़े हैं? अब वो मिस्टर ए यहाँ खड़े हैं। अब जब वो नीचे आएंगे तो वो एन की डायरेक्शन में ही आ रहे हैं, जब तक डायरेक्शन चेंज नहीं होगी तब तक साइन भी चेंज नहीं होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा minus M plus N. One more example, इसके बाद हम इसको चेंज करेंगे। अब हमारा मिस्टर ए कहाँ मूव कर रहे हैं? मिस्टर ए इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले मैं मिस्टर ए को बना देता हूं कि यहाँ पर खड़े हुए हैं, मिस्टर ग्रीन से मिलने इस पॉइंट पर जाना चाहते हैं, डायरेक्ट जा नहीं सकते, रोड यहाँ पर हो गया ब्रेक। अब मिस्टर ए कहाँ से ऑल्टरनेट रूट लेंगे भाई वो? अब वो पहले ये ऐसे मूव करेंगे। जब वो इस डायरेक्शन में मूव करेंगे तो वो पी के अगेंस्ट जा रहे हैं, इसका मतलब है it will be a negative P. अब वो कहाँ खड़े हैं? अब वो इस पॉइंट पर खड़े हैं। यहां से जब वो जाएंगे तो वो क्यू के अगेंस्ट जाएंगे, it will be, it is a negative Q. तो इस केस में ये हमारा आंसर आएगा minus P minus Q for the vector X, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, आई होप कि ये समझ में आया होगा। इसमें मैंने ज्यादा टाइम क्यों लगाया हूं कि आपके पास हर pastpaper के क्वेश्चन में जहां पर vector का क्वेश्चन आपको 12 मार्क्स का नजर आएगा, उन 12 मार्क्स में अप्रोक्सीमेटली 4 से 6 मार्क्स इसी vector addition के होंगे। और इस चीज को मैं कैटेगराइज करता हूं under the umbrella of path identification. हम पाथ आइडेंटिफाई कर रहे थे ना कि वो कहाँ खड़े हैं और उनको कहाँ जाना है, इस चीज को हम बोलेंगे पाथ आइडेंटिफिकेशन। और इसके आपको pastpapers में ठीक ठाक क्वेश्चंस मिलेंगे। तो हम बेसिक से स्टार्ट करवाऊंगा, मैं आपको एग्जांपल दूंगा और उसके बाद हम pastpaper से कुछ एग्जांपल्स देखेंगे जहां पर ये वाला कॉन्सेप्ट हमारा अप्लाई होता नजर आएगा। ठीक है, तो पहले मैं एक एग्जांपल रफली दे देता हूं आपको। Let suppose that we are dealing with a parallelogram. अच्छा, ये एग्जाम्पल बिल्कुल ऐसे ही जिस तरह हमारे पास pastpaper के क्वेश्चंस होते हैं। Alright, so we are having a parallelogram, it's A B C and D. Alright, अब मैं आपसे कह रहा हूं कि जो vector ए बी है मेरे पास उसको हम कह देते हैं इट्स पी, ठीक है, और ए डी हमारे पास है क्यू।
A B C D, right, A D आ गया हमारे पास क्यू, क्योंकि पैरेललोग्राम है तो opposite sides are equal and parallel, तो मैंने यहाँ पर इसको लेबल कर दिया, ठीक है ना। ये भी मैंने बता दिया कि यार ए बी का जो vector है वो पी है और ए डी का vector हमारे पास क्यू है। क्वेश्चन आपसे यूं कहा जाता है फाइंड, ये बिल्कुल एग्जैक्टली pastpaper का क्वेश्चन आता है बेटा, find in terms of P and और क्यू। क्या मतलब होता है पहले तो सवाल समझे। वो ये कह रहा है कि अपने आंसर को पी में और क्यू में या दोनों भी हो सकते हैं, तो कोई ऐसा फिक्स नहीं है खाली पी में हो या खाली क्यू में हो या दोनों में हो, नहीं, खाली पी भी हो सकता है, खाली क्यू भी हो सकता है और दोनों भी हो सकते हैं। इसको हम कहते हैं कि हमारे पास आएगा पी प्लस क्यू। ऑलराइट, अब आपको लेट सपोज मैं फर्स्ट पार्ट कहता हूं कि यार हमें फाइंड आउट करना है first part find vector DC. अब हमको vector डीसी फाइंड करना है in terms of P and Q. तो जरा पहले डी और सी को देखते हैं भाई। डी और सी का मतलब हुआ कि इस vector की बात की जा रही है, ठीक है, क्योंकि हमारा शेप पैरेललोग्राम है तो डीसी और ए बी तो हमारे पास इक्वल होगा, और ए बी का vector क्या है हमें क्वेश्चन बता चुका है that A B is P. <coughs> Sorry, अगर ए बी पी होगा तो डी सी भी आपके पास पी होगा, तो हमारे पास डी से लेके सी का आंसर क्या आ जाएगा, इट्स सिंपल पी। ये आपके पास डी सी का आंसर आ गया in terms of P and Q, ठीक है। इसके बाद अगर मैं आपसे कहूं कि अब आप मुझे ये बताएं कि vector सी बी क्या होगा, अगर आपने इसका आंसर मुझे बताया क्यू तो आपने जल्दबाजी करी, क्योंकि क्यू नहीं होगा। क्यू क्यों नहीं होगा पहले ये देखिएगा। देखें अगर हम बात करें ए से लेके डी, तो भाई ए से लेके डी वही होगा जो बी से लेके सी होगा, तो ये तो आएगा मेरे पास क्यू, ठीक है, मैं लिख देता हूं यहां पर कि ये आएगा मेरे पास क्यू। लेकिन मैंने आपको बी से सी फाइंड करने को नहीं बोला, मैंने कहा सी से बी। जब आपने सी से बी बोला तो आपकी डायरेक्शन हो गई चेंज, ऑलराइट, और डायरेक्शन चेंज होने की वजह से ये हो जाएगा आपके पास माइनस क्यू, ये बनेगा आपका आंसर। दो पार्ट्स हो गए, थर्ड पर आते हैं। अब मैं आपसे कहूं भाई बताएं vector ए सी क्या होगा। अब स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट है हमारा ए, मतलब वही वाली बात मिस्टर पी आ गए यहां पर भी। स्टार्टिंग पॉइंट है आपका ए और आपको जाना है सी पर, ये आपका अल्टीमेट गोल है। आप ए पर खड़े हो और आपको सी पर जाना है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो पहले आप ए से लेके आ जाओ बी पर और फिर बी से लेके चले जाओ सी, तो आप पहुंच गए सी पर, ये भी कर सकते हो। या फिर पहले आप ए से लेके डी चले जाओ और फिर डी से लेके सी चले जाओ, तो कुछ भी कर सकते हो आप, जो दिल चाहे करो, दोनों का आंसर सही आएगा। तो अगर हम पहले ए से लेके बी आते हैं, जब हम ए से लेके बी आए तो हमने कवर किया vector पी।
अब हम कहाँ खड़े हैं? अब हम बी पर खड़े हैं, और फिर हम बी से लेके जाएंगे सी, तो हमने कवर किया vector क्यू, तो ए सी का आंसर आ गया vector पी प्लस क्यू। ये हमारे तीन सिंपल से पार्ट्स हो गए कि हमको पाथ आइडेंटिफाई करना आ गया कि हम कहाँ खड़े हैं और हमने कहाँ जाना है, और वहां तक जाने के लिए जो हम रूट लेंगे वो vectors हमें निकाल के देने, वो हमारा आंसर होता रहेगा। ठीक है, अब सवाल में थोड़ी मॉडिफिकेशन करते हैं। अब मैं आपसे कहूं कि नहीं यार, अब थोड़ा सवाल चेंज है, अब मैंने यहां पर एक पॉइंट मार्क कर दिया विद अ नेम एम, और मैंने आपसे ये कह दिया कि that M is the mid point of B and C, कि आपके पास एम जो है वो मिड पॉइंट आ गया बी और सी का, ये हमारा vector है। ठीक है भाई, अब मैं अगर आपसे कहूं पार्ट फोर, अब मैं आपको बोलूं कि यार बी से लेके एम का vector बताओ क्या होगा, तो अगर आपको मिड पॉइंट का कॉन्सेप्ट है, मिड पॉइंट क्या करेगा भाई, हाफ कर देगा, सिंपल सी बात है। अगर ये पूरा vector मेरे पास क्यू है तो बी से लेके एम क्या हो जाएगा, इसका हाफ हो जाएगा, that will be Q over two. तो बी से लेके एम का आंसर स्ट्रेट अवे हमारे पास आ जाएगा half of vector B C, it will be Q over two. ये आ गया बी से लेके एम का मेरे पास आंसर। अब मैं यहीं पर एक क्वेश्चन इंट्रोड्यूस करा दूं। अब मैं कहूं चलें जी अगर आपको इतना अच्छा आ गया तो अब आप मुझे बताएं कि एम से लेके डी का vector क्या होगा। स्टार्टिंग पॉइंट क्या हुआ मेरे पास, एम हुआ, ठीक है, मैं मार्क भी कर रहा हूं। स्टार्टिंग पॉइंट हुआ एम, जाना कहाँ है मुझे डी पर। अब देखें भाई कहाँ से होते हुए जाएंगे। अब जो अक्लमंद होगा ना वो जाएगा पहले एम से लेके सी और फिर जाएगा सी से लेके डी, ये होगा अक्लमंद। लेकिन हर कोई तो ऐसा नहीं होगा, कुछ ऐसे भी होंगे जो पहले एम से बी जाएंगे, फिर बी से ए आएंगे, फिर ए से डी जाएंगे। गलत दोनों नहीं है, दोनों सही है, दोनों का अल्टीमेट गोल था डी तक पहुंचने का, दोनों पहुंच जाएंगे। बट आपने काम वो ऑप्ट करना होता है जिसमें टाइम कम लगे, आंसर जल्दी आए और आंसर ठीक भी आए। जितने आप स्टेप ऐड करते रहेंगे, क्या पता कोई ऐड सब्ट्रैक्ट करने में आप गलती कर लो, तो इसलिए आपने cut to cut, point to point काम करना है, लेकिन सही काम करना है। तो अब मैं पहले एम से लेके आऊंगा सी पर। जब मैं एम से लेके सी आऊंगा तो मैं क्या कवर करूंगा, it will be half of Q, क्योंकि एम तो मिड पॉइंट था, क्यू से लेके क्यू अपॉन टू आ गया प्लस। अब मैं कहाँ खड़ा हूं, अब मैं सी पर खड़ा हूं। जब मैं सी से डी पर आऊंगा तो मैंने क्या vector कवर किया, अगर आपका आंसर है पी तो ये गलत है, क्योंकि डायरेक्शन देखें, पी की डायरेक्शन तो डी टू सी है, हम जा रहे हैं सी टू डी, तो इसका मतलब हम डायरेक्शन के अपोजिट जा रहे हैं, so that will be a negative P. तो आपका एम डी का आंसर आ जाएगा Q over two minus P. ये आपका बना आंसर एम डी का, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो I hope कि आपको ये पार्ट समझ में आया होगा कि आपने कैसे ऐड करना है, कैसे आपने पाथ को आइडेंटिफाई करना है। That is very important. अगर ये चीज आपको समझ में आ गई, ये एग्जाम्पल आपको समझ में आ गई, तो pastpaper के क्वेश्चन में आपको ऐसे ही सवाल नजर आएंगे।
ठीक है जी, अब आते हैं हम थोड़े pastpaper क्वेश्चन के ऊपर। जो इतना अभी तक बेसिक मैंने कराया उसके रेलिवेंट मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा। चलें जी, अब ये क्वेश्चन देख के आप घबराएं नहीं बिल्कुल, क्योंकि सवाल ये बहुत ही आसान है, तभी मैंने स्टार्ट में पिक किया है। अब मैं कुछ आपको ऐसे टिप्स ट्रिक्स बताऊंगा जो कि हैं बहुत मामूली से, और आप कहेंगे सर इससे क्या फर्क पड़ेगा, बट यकीन करें आप pastpapers करेंगे तो आपको नजर आएगा नहीं इससे फर्क पड़ता है। ठीक है, क्या वो टिप्स हैं भाई? सबसे पहले तो क्वेश्चन आप ढंग से पढ़ लें, सिर्फ ये नहीं है, उस क्वेश्चन को पढ़ के डायग्राम में जितनी चीजें आप मार्क कर सकते हो आप करना शुरू कर दो। ठीक है, in the diagram A B is to B, तो मैं इसको मार्क करता हूं फ्रॉम ए टू बी, मैंने भी मार्क किया टू बी, तो ए से लेके बी मेरे पास टू बी आ गया एज गिवन, मैंने मार्क कर दिया। A to D is three A, so A to D this one it is three A, इसको भी मैंने मार्क कर दिया, गिवन है मुझे। ठीक है, D F is B minus A, D F भी मार्क कर रहा हूं मैं, डी से लेके F is B minus A, alright, ये भी मार्क कर दिया मैंने। E is the mid point of A B, अब मिड पॉइंट की वजह से क्या होगा भाई कि मिड पॉइंट की वजह से ये हाफ हाफ हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, it will be B and it will be B as well, क्योंकि ई तो मिड पॉइंट है। ठीक है, F is the mid point of D C, अगर एफ मिड पॉइंट होगा इसका मतलब है कि ये vector और यहां पर जो vector आएगा वो दोनों हमारे बराबर होंगे, क्योंकि एफ मिड पॉइंट है तो ये आ गया मेरे पास बी माइनस ए, और मैंने डायरेक्शन भी मार्क कर दी, बल्कि इसको ऐसे नहीं लिखूंगा मैं, पहले डायरेक्शन बनाऊंगा ताकि गलती बिल्कुल भी ना हो साइन की भी, ये ऐसे लिखूंगा, ये आएगा बी माइनस ए। ये जब मैंने पूरी डायग्राम में मेंशन कर दिया तो यकीन माने कि आपने आधा सवाल तो वैसे ही ठीक कर दिया। अब आपने सिर्फ डायरेक्शन पे फोकस करना है कि आपकी मूवमेंट कहां पर है। ठीक है, first part it says find out the vector E A. कहां खड़े हैं आप? आप ई पर खड़े हो और आपने ए पे जाना है। देख, देखते हैं भाई, मैं ई पर खड़ा हूं और मैंने ए पर जाना है, तो ये है तो बी, बट मेरी डायरेक्शन अपोजिट है, तो इसका सिंपल आंसर आएगा मेरे पास इट इज नेगेटिव बी, क्योंकि जब मैं ऊपर जा रहा था, जब मैं ए से लेके ई जाऊंगा तो मेरे पास vector बी आएगा, अगर ई से ए आऊंगा तो नेगेटिव vectors हो जाएगा, तो ये आएगा माइनस बी। क्लियर है? आगे देखते हैं। अब ये फाइंड करना है डी टू सी। अब आपने डी से लेके सी आना है, ये तो बहुत सिंपल है। क्या कवर कर रहे हैं हम? बी दो बार आ रहा है और ए भी दो बार आ रहा है, तो इसका सिंपल आंसर क्या आएगा मेरे पास, दोनों को ऐड कर दिया टू बी माइनस टू ए। तो देखिए ये एक छोटा सा फायदा आपको नजर आया है कि अगर आप सब चीजें डायग्राम में मेंशन कर दो तो सवालों को, सवाल को सॉल्व करने में आपको काफी हेल्प मिलेगी। ये हो गया दूसरा।
थर्ड है आपके पास ई एफ, ई से लेके एफ जाना है भाई, ये है ई से लेके एफ। अभी चले जाते हैं, कोई मसला ही नहीं है। पहले हम जाते हैं ई से ए। अगर मैं ई से ए जाऊंगा तो मैंने क्या कवर किया, मैंने कवर किया माइनस बी, लिख भी रहा हूं साथ साथ ताकि आपको समझ में आता रहे। फिर मैंने ए से कवर किया डी, और ए से डी क्या है मेरे पास थ्री है, मैंने कवर किया प्लस थ्री है। और अब डी से कवर करना है मैंने क्या, बी माइनस ए, तो मैंने ऐड कर दिया इसको बी माइनस ए। कहां से कहां तक पहुंच गया, मैं पहुंच गया ई से लेके एफ। तो ये चीज हमने क्या पढ़ ली थी, पाथ आइडेंटिफिकेशन, कि आप कहां खड़े हो और आप कहां जाना चाहते हो ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो जो जो मैं इस जान इस रूट में जो जो vectors आएंगे उन सबको ऐड कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ सॉल्व कर रहा हूं मैं, हमने पहले गए माइनस बी, फिर हमने किया प्लस थ्री ए, और फिर हमने किया बी माइनस ए। तो बेटा सिंपल आंसर क्या आया, बी और बी कैंसिल हो गया, थ्री ए माइनस ए, ये आ गया आपके पास सिंपल टू ए, ये आपका आंसर आ गया ई एफ का। फाइनली अब हमने जाना है बी टू सी। अब यही कर सकते हैं हम, पहले हम बी से आए कहां पर, ए पर, क्या कवर किया हमने, माइनस टू बी, ऑलराइट, क्योंकि हम नीचे जा रहे हैं तो हमने कवर किया माइनस टू बी। क्या आ गए भाई हम, हम बी से लेके ए तक आ गए, बी से लेके ए पर आ चुके हैं। अब हम जाते हैं ए से लेके डी तक, ए से लेके डी तक क्या कवर किया हमने, थ्री ए, हम आ गए थ्री ए। अब हम डी पर खड़े हैं, डी से लेके हम जा रहे हैं सी तक, ये तो हम निकाल चुके थे ना, D C two B minus two A, तो मैं इसी को यूज कर रहा हूँ, two B minus two A. Solve किया आपने, टू बी और two B cancel, three A minus two A, A. ये आ गए आपके चारों आंसर्स सिंपल vector addition के प्रिंसिपल से। ऑलराइट, तो ये आपके पास एक सिंपल सा इजी सा क्वेश्चन था जिसमें आपने सिर्फ पाथ आइडेंटिफिकेशन को अप्लाई करके चार मार्क आपने गेन कर लिए। पूरा ही क्वेश्चन हमारे पास सात मार्क का था जिसमें जितना आपने अब तक पढ़ा है वो आप गेन कर चुके हो, ठीक है ना। अभी हम अगले वाले पार्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे, अभी हम सिर्फ पाथ आइडेंटिफिकेशन पे फोकस करेंगे और इसके मैंने आपको अभी एक सवाल क-, तकरीबन और करवाना है। फिफ्टीन हमने कर लिया, let's start with eighteen. Alright, one more question of path identification, question number eighteen in your past papers. In the diagram O Q is equal to Q S. मैंने आपको क्या बताया था कि जो जो कंडीशंस हैं, जो जो डेटा है, आप सब मार्क करना स्टार्ट करो, इसका बहुत पॉजिटिव इफेक्ट आता है, ठीक है। हमें इसने कहा हुआ है कि ओ क्यू और क्यू एस बराबर है, that means this line and this line are equal, दोनों vector बराबर हैं। Q R is two times of P Q, Q R is two times of P Q. अच्छा जी, तो अगर पी क्यू मेरे पास क्यू है और इस क्यू को मैं यहां पर प्लेस कर दूं, मैं लिख रहा हूं इनफैक्ट मुझे दिया हुआ है कि क्यू आर बराबर है two times of P Q के, मुझे तो क्यू आर निकालना है और मुझे पी क्यू की वैल्यू दी हुई है इट्स क्यू, तो मेरे पास क्यू आर आ गया। तो क्यू से लेके आर को मैं मार्क कर रहा हूं अपनी डायग्राम में, तो क्यू से लेके आर मेरे पास आ गया इट्स टू क्यू। ये हमने निकाल लिया, ये हमने इस कंडीशन को यूज कर लिया। Alright, S T is two times of R S, S T is two times of R S. अच्छा, अभी ना मुझे आर एस पता है ना मुझे एस टी पता है, तो अभी मैं इसको यूज नहीं कर रहा, ऑल्दो कि मैं इसको लिख लेता हूं S T is equals to two times of R S, but मैं इसमें अभी टिक मार्क नहीं कर रहा हूं कि मैंने अभी इस कंडीशन को यूज नहीं किया, आगे यूज कर देंगे, कोई बात नहीं। ओ पी हमें दिया हुआ है पी, ये आपको मेंशन भी है कि ओ पी आपके पास पी है, ठीक है बेटा। आपको पहले फाइंड करना है ओ से लेके क्यू, स्टार्टिंग पॉइंट क्या है आपका, ओ पर आप खड़े हैं और आपने क्यू पे जाना है, ठीक है बेटा। चलें जी देखते हैं, हम यहाँ खड़े हैं और मिस्टर ए ने यहां से यहां पर पहुंचना है, बट मसला वही है, रोड टूट गया, जा नहीं सकते, तो पहले वो ओ से लेके पी जाएंगे और फिर पी से लेके क्यू पहुंच जाएंगे। तो पहले का तो सिंपल आंसर हमारे पास आ जाएगा O Q is what, O Q is P plus Q. ये आपके पास पहले पार्ट का आंसर आ गया। फॉर आर एस, अब इन्होंने क्या करना है, उन्होंने आर से लेके जाना है एस पर, ये उनके पास उनका रूट है, कोई बात नहीं, अभी देखते हैं भाई। हमें ये बात मालूम थी कि ओ क्यू और क्यू एस बराबर है, इसलिए हमने शुरू में मार्क कर दिया था इसको पढ़ के। तो अगर मेरे पास ओ से लेके क्यू आ गया, मतलब क्यू से लेके एस भी मेरे पास आएगा पी प्लस क्यू, ऐसा ही है। अब मुझे जाना है आर से लेके एस, मिस्टर रेड को भी लेकर आगे खड़ा करते हैं। मिस्टर रेड यहां पर खड़े हुए आर पर और इनको मुलाकात करनी है मिस्टर एस यहाँ पर खड़े हैं, ठीक है ना। बट वही मसला हुआ कि रोड क्या हुई, रोड हो गई, टूट गई, डायरेक्ट जा नहीं सकते। अब ये क्या करेंगे, अब ये पहले आएंगे आर से लेके क्यू और फिर जाएंगे क्यू से लेके एस, ठीक है। जब ये आर से लेके क्यू आएंगे तो ये माइनस टू क्यू कवर करेंगे, क्योंकि डायरेक्शन इनकी चेंज हो रही है। तो आर से लेके क्यू आए, उन्होंने कवर किया माइनस टू क्यू, और फिर क्यू से लेके एस जाएंगे तो कवर किया पी प्लस क्यू। अब ये आपका फाइनल आंसर बिल्कुल भी नहीं है, अगर आपने यहां पर आंसर छोड़ दिया तो आपके मार्क कट जाएंगे। याद रखें जब ये कहता है express as simply as possible, तो हमारे पास सिर्फ एक vector पी होना चाहिए और एक क्यू होना चाहिए। जब दो क्यू आ चुके हैं इसका मतलब है कि आप सिंप्लीफिकेशन हो सकती है और सिंप्लीफाई करना मैंडेटरी है आपके लिए। तो अब आपने क्या किया, simple P and minus two Q plus Q, it will be minus Q. ये आपका आंसर हुआ आर एस का। सही है बेटा, दो पार्ट्स हो गए। अब आपको चाहिए ओ से लेके एस, ओ से लेके एस मतलब ये चाहिए, तो कोई मसला ही नहीं है। तो मुझे तो पता है ये भी पी प्लस क्यू है, निकाल चुका था, और ये भी पी प्लस क्यू है, तो ये और ये इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे। तो सिंपल क्या आएगा मेरे पास, P plus P it's two P plus two Q, ये आ गया मेरे पास O S. Finally I need to find the vector of O T.
अब मुझे जाना है, मिस्टर रेड को जाना है ओ से लेके टी, ये इनका जाना है, अल्टीमेट गोल है ओ से लेके टी जाना, ठीक है बेटा। कैसे जाएंगे अब ये देखते हैं। पहले ये आएंगे ओ से लेके एस और फिर ये जाएंगे ओ से लेके टी, तो अल्टीमेटली पहुंच गए ना ओ से लेके टी जो पहुंचना था। अब तक मैंने इसको यूज नहीं किया था, ठीक है, तो अब मैं क्या करूंगा, इसको यूज कर लूंगा। कैसे करूंगा अब ये देखिएगा। हमारे पास आर एस का आंसर आया था पी माइनस क्यू, तो मैं इस आर एस के आंसर को यहाँ पे प्लेस कर रहा हूं, तो एस टी क्या हो जाएगा, two times of P minus Q, that gives you the value of two P minus two Q. इसका मतलब है कि एस से लेके टी का vector मेरे पास आ गया two P minus two Q. Alright, अब vector निकालते हैं। पहले हम जाते हैं ओ से लेके एस। ओ से लेके एस का vector क्या था हमारे पास, ओ से लेके एस हम निकाल चुके हैं, it's two P plus two Q. Alright, plus S से लेके टी का vector क्या है हमारे पास, two P minus two Q, two P minus two Q. Simplify करें यार हम दोनों को तो टू क्यू और टू क्यू कैंसिल हो जाएंगे और ओ से लेके टी आपका आंसर आ जाएगा सिंपल फोर पी। ये आपका आंसर आ गया from O to T. Alright बेटा, तो यहां पर हमने vector addition को अच्छा खासा सीख लिया कि हमने कैसे पाथ को आइडेंटिफाई करना है, कैसे हम vectors को ऐड करना चाह रहे हैं, किस तरह ऐड करके आंसर दिया जाएगा, और सिंप्लीफाई करना मैंडेटरी है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। आगे लेके चलते हैं बेटा, पाथ आइडेंटिफिकेशन के बाद क्या है हमारे पास। अब अब हम स्टार्ट करेंगे पोजीशन vector से। पोजीशन vector क्या है, क्योंकि नम-, नाम से आपको समझ में आ रहा है भाई, जहां पर आप पोजीशन किसी की हाईलाइट कर दो। एग्जाम्पल लेट सपोज मैं यहां पर एक ग्रिड बनाऊं, ठीक है, एक ग्रिड बनाऊं और मैं वहां पर एक पॉइंट को मेंशन करूं, let's say it's 1 2 3 4 5 1 2 3, ठीक है। आ, अगर मैं एक पॉइंट यहाँ मेंशन कर दूं और मैं कहूं कि यार ये एक पॉइंट है मेरे पास ए, तो आपसे मैं कहूं कि ए की कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो इसको आइडेंटिफाई करना बहुत सिंपल है कि एक्स पर मेरे पास वैल्यू 3 है और वाई पर मेरे पास वैल्यू 2 है। ये ए के कोऑर्डिनेट्स है मेरे पास, ठीक है। अगर मैं इसको पूछूं कि हम किसके रिस्पेक्ट से ए की पोजीशन को फाइनलाइज कर रहे होते हैं, तो हम इसको फाइनलाइज कर रहे होते हैं विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन, क्योंकि हमने ओरिजिन से काउंट किया ना कि ओरिजिन से 3 स्टेप्स एक्स पर है और ओरिजिन से 2 स्टेप्स वाई पर है। इस तरह मेरे पास आया 3 और 2। अगर मैं इन दोनों को कनेक्ट करूं फ्रॉम ओ टू ए, मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं, तो ये जो लाइन मैंने बनाई है it is a vector now, और ये vector कौन सा होगा, it's vector is O A.
और ओ ए का पोजीशन क्या होगा, एक्स पर थ्री है और वाई पर टू है। तो पोजीशन vector में आप हमेशा उसको किसी पॉइंट से रेफर कर रहे होते हो। 90% ऑफ द केसेस हम उसको हमेशा ओरिजिन से रेफर कर रहे होंगे, ठीक है। जिस तरह यहाँ पर ए का कोऑर्डिनेट था थ्री टू, बट मैं आपसे कहूँ कि ए का पोजीशन vector क्या होगा, वो भी थ्री टू होगा, बट लिखने का उसको पैटर्न चेंज है कि थ्री हमेशा एक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और टू हमेशा वाई को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हमने कोऑर्डिनेट से पोजीशन vector लिखना सीखा। इसी तरह मैं आपसे कहूं कि यार एक vector, एक पॉइंट है मेरे पास, लेट सपोज एक पॉइंट है, उसके कोऑर्डिनेट्स है मेरे पास माइनस वन कॉमा फाइव, ये कोऑर्डिनेट है। तो अभी इसके जो पॉइंट्स है माइनस वन कॉमा फाइव ये विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन होंगे। मैं आपसे कहूं भाई ओडी का vector क्या होगा, तो vector लिखना है, कोई मसला नहीं है। Vector का मतलब होता है रिप्रेजेंट एक्स और Y in terms of column vector. ये हो गया आपका vector ओडी। तो ये आपने vector ओडी की पोजीशन को हाईलाइट कर दिया। ये तो सिंपल सी बात है पोजीशन vector की, ठीक है। आपको पोजीशन vector में इसका फॉर्मूला बनाना आना चाहिए। जैसे कि अगर मैं आपसे कहूं कि यार एक vector ओ ए है, इसको मैंने ए बी में ऐड कर दिया, तो इसका आंसर क्या होगा। अब हमें vector addition से मालूम है कि अगर ये दोनों हमारे पास सेम होंगे तो आंसर क्या बनेगा इसका, ओ बी बनेगा, ऐसा ही है। अगर यहां पर मैं ए बी को सब्जेक्ट बनाऊं, ए बी को मैं सब्जेक्ट बनाऊं, तो ए बी बराबर होगा ओ बी माइनस ओ ए, ऐसा ही है। अब ये आपको कंडीशन जो है ना समझनी है, याद करनी है, इसको फॉर्मूला बनाना आपको आना चाहिए। देखें जब हमने बात करी थी एडिशन की, मैंने आपसे कहा P Q plus Q R, इसका आंसर क्या होगा, तो आप लोगों को पता है इसका आंसर होगा पी आर। तो हमने एडिशन में एक कंडीशन को लर्न किया कि भाई जब ये दोनों आपके पास सेम होंगे तो जो बचेगा वो आपका आंसर होगा। ये था हमारे पास vector addition में। इसी तरह सब्ट्रैक्शन की भी कंडीशन है। सब्ट्रैक्शन की कंडीशन ये कहती है कि जब दो vectors को आप सब्ट्रैक्ट करो, उनका पहला अल्फाबेट अगर सेम है, पहला अल्फाबेट सेम होना चाहिए, तो जो आंसर होगा ना वो रिवर्स ऑर्डर में होगा। मतलब O B minus O A, it is not equal to B A, it will be equal to A B. ये रिवर्स ऑर्डर में चलेगा, पहला ए आया और फिर आपके पास बी आया, ऐसे चलेगा ये, ठीक है ना। ये इसका रिवर्स ऑर्डर है। इसकी हम और एग्जांपल देख लेते हैं। मान लीजिए मैं आपसे कहूं कि यार सी डी का vector क्या होगा, so that will be O D minus O C, ये आपके पास vector बनेगा सी डी का। तो यहां पर आपको डायरेक्ट लिखना आ गया कि आपने सी डी का vector कैसे लिखना है in terms of its position vector.
ये आपको डायरेक्ट लिखना आना चाहिए कि पोजीशन vector में कैसे डिफाइन करना है आपने vector को। अगर मैं कहूं भाई ई एफ लिखें, ई एफ vector क्या होगा? It will be O F minus O E. ये आपका vector आ जाएगा ओ ई एफ का in terms of position vector. ये जहां पर भी मैं ओ को इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, हर जगह मैं बात कर रहा हूं किसकी? पोजीशन vector की। ये हर जगह पोजीशन vector रिप्रेजेंट कर रहा हूं मैं। सही है बेटा, ये तो हो गया इसका कॉन्सेप्ट। अब इसको अप्लाई कैसे करना होता है, pastpaper जाके देखते हैं भाई फॉरन के पेपर में सवाल कैसा आता है, वो हमारे लिए मेन है। Question number 36. Alright, the line AB joins the point A and B 6, 5. Express AB as a column vector. अब हमें वो ट्रिक अगर पता है तो हम इसको एक सेकंड के अंदर कर लेंगे। हमें ये पता होना चाहिए that AB is equals to OB minus OA. ये हमने लिखना सीखा पोजीशन vector के फॉर्म में। OB is what? OB is 6 and 5 minus OA is what? It's minus 2 and 1. जब आपने ये लिख दिया, अब इसको सिंप्लीफाई करना तो हमारे लिए बहुत बच्चों का खेल है। 6 plus 2 is 8 and 5 minus 1 it's 4. ये बना आपका आंसर। तो बेटा ऐसे आपने सिंपल vectors को लिख के सिंप्लीफाई कर लिया। आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। एक क्वेश्चन मैं इसका और इंट्रोड्यूस करता हूं, पोजीशन vector को कैसे लिखते हैं हम लोग। It's question number 38. Yes, alright. अब आपको क्या दिया है, एक vector P है, उसका पोजीशन vector आपको पता है 4, 2। जब ये पोजीशन vector कह रहा है, इट मींस कि ये बात कर रहा है OP की। ये OP दे दिया आपको, ये आपको OQ दे दिया, फाइंड करना है PQ। आपको सिर्फ लिखने का तरीका आना चाहिए। So PQ equals to OQ minus OP, that will be PQ. OQ is what? OQ is 8 and minus 3, and OP is what? OP is 4 comma 2. Simplify किया, 8 minus 4 is 4 and minus 3 minus 2 is minus 5. ये आपका आंसर आ गया PQ का vector. In terms of position vector आपने फाइंड आउट किया है इसको। सिमिलरली पार्ट बी आपको करना इजीली लगेगा क्योंकि हम इसको पढ़ चुके हैं। अगर मुझे कहा जाएगा PQ का मैग्नीट्यूड निकालो, हमें फॉर्मूला पता है, it's under root of x square plus y square. So 4 square is 16 and 5 square is 25. 25 plus 16 is 30, 41. ये आपका आंसर हो जाएगा। क्योंकि पेपर 2 का सवाल है तो मैं इसको डेसिमल में प्रेफर करूंगा लिखना।
ऑलराइट, तो आई थिंक कि आज के लिए हम क्लास को यहीं पे रोकते हैं। आज हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया vectors के बारे में। सिर्फ पढ़ना काफ़ी नहीं है, उसको प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। तो जितना हमने पढ़ा है अगर आप इसकी प्रैक्टिस करो तो आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। जितने मेन मेन, अ, कॉन्सेप्ट थे vectors को लेके मैंने आपके साथ शेयर की है, इसमें दो बातें भी हमारी रह गई हैं कि एक तो how to solve parallel vectors, वो हम नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह पढ़ेंगे, और how to find the area of similar triangles in vectors, दो बातें। और पाथ आइडेंटिफिकेशन में यकीनन आप पास्ट पेपर सॉल्व करोगे तो आपको वहां पे रेशो वाले सवाल नजर आएंगे। तो वैसे तो जिनको रेशोज आता होगा वो कर सकते हैं, बट वो भी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आपको वीडियो में काफ़ी कुछ समझ में आया होगा, और अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप ज़रूर मुझे, अ, कमेंट में कर दीजिएगा अपना। अ, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि आपको ए एस ए पी रिप्लाई कर सकूं। Thank you very much.